सो, दोस्तों अभी आप देख सकते हैं आज 15 तारीख दूसरा महीना 2023 है और मेरा करंट टाइम में CIBIL Score ट्रिपल सेवन है। मैं फाइनली अभी आपको लाइव यहाँ पर दिखाता हूँ कि मेरा CIBIL Score कैसे बढ़ता है, बिल्कुल लाइव प्रैक्टिकली करके दिखाता हूँ। फाइनली देखेंगे मेरा CIBIL Score इस समय सात सौ नवासी यानी कि सेवन एट नाइन हो चुका है। तो इस तरीके से आप अपना CIBIL Score बढ़ा सकते हैं। दोस्तों आप लोगों ने बहुत बार कमेंट किया कि सिबिल पे आप वीडियो बनाइए, तो फाइनली आज सिबिल पे मैं एक ऐसी वीडियो लेकर आया हूं शायद आपको पूरे यूट्यूब पे कहीं देखने को ना मिले। खास क्या है मैं आपको ये बताने वाला हूँ। कई बार हमारे मन में सवाल आता है कि अगर हमने नया CreditCard के लिए अप्लाई किया है, लोन के लिए अप्लाई किया, हमारा CIBIL Score खराब होगा? अगर खराब होगा तो कितने पॉइंट माइनस होंगे? ये सारा कुछ मैं आज आपको प्रैक्टिकली करके दिखाने वाला हूँ। हमारा सिबिल कैसे इंप्रूव होगा मैं आपको यहाँ पे इंप्रूव करके दिखाने वाला हूँ। इस तरीके से इंप्रूव होगा और इतने पॉइंट मेरा खुद का इंप्रूव हो रहा है, यानी कि एक्स वाई जेड आपको सिबिल के बारे में बहुत अच्छी अच्छी जानकारी देखने को मिलेंगी, जो कि बहुत सारे हमारे माइंड में सिर्फ डाउट बने रह गए हैं कि यार ऐसा होता होगा, लेकिन रियलिटी क्या है उसके बारे में हमें और आपको नहीं पता है। लेकिन आज की इस वीडियो को देखने के बाद आपको बहुत सारी जानकारियां मिल जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पर मैं सिबिल की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुका हूँ और आप यहाँ पर देख रहे होंगे जो सब्सक्रिप्शन लिया जाता है, मैंने सब्सक्रिप्शन ऑलरेडी ले रखा है। तो मैंने सोचा क्यों नहीं यार इसका फायदा उठाया और आपसे कोई एक इंपॉर्टेंट जानकारी शेयर किया जाए। सिंपल से मैं लॉगिन पे क्लिक करके अपने यहाँ पे लॉगिन कर लेता हूँ। और दोस्तों आप में से काफी लोग कहते हो कि आपका CIBIL Score कितना है, तो आप मेरा CIBIL Score यहाँ पे देख रहे होंगे सात सौ छिहत्तर है, लेकिन इसे मैं अभी रिफ्रेश करूंगा क्योंकि हमने जब मेंबरशिप ले रखा है तो इसे हम डे बाय डे चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों अभी देख सकते हैं करंट टाइम में मेरा यहाँ पे ट्रिपल सेवन है, काफी अच्छा नंबर है, इस बात के लिए एक लाइक तो होना चाहिए। यहाँ पर दोस्तों आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं, लेकिन इसमें से एक सबसे इंपॉर्टेंट ऑप्शन होता है यहाँ पर स्कोर सिमुलेटर। सिंपल से हम इस पर क्लिक कर देते हैं। अभी यहाँ पर आज की डेट तक का मेरा यहाँ पर CIBIL Score को दिखा दिया गया। अब चलते हैं नीचे। यहाँ आने के बाद अब हम एक एक पॉइंटों को बड़े ध्यान से देखिएगा आप, ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो अभी हम यहाँ पर देखने वाले हैं कि अगर हमारी कोई भी एक्टिव लोन है या CreditCard है, उसका जो भी पेमेंट है अगर हम उसे मिस करते हैं, जो हमारी ड्यू डेट है ओवर होती है, मान लीजिए अगर तीस दिन के लिए हुई तो कितना फर्क पड़ता है हमारे सिबिल पे। चलिए यहाँ पर देख लेते हैं, हम क्लिक करते हैं यहाँ पे सिमुलेटर पे। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख पाएंगे ट्रिपल सेवन मेरा करंट टाइम का CIBIL Score है। अगर तीस दिन का डिले होता तो यहाँ पे छह सौ अट्ठानवे रह जाएगा, यानी कि बहुत ज्यादा यहाँ पर पॉइंट माइनस हो जाएंगे। चलिए दोस्तों अब हम एक बार ये देख लेते हैं कि अगर यही पेमेंट हमारी अगर साठ दिन के लिए डिले होती है तो यहाँ पर क्या फर्क पड़ता है। सो दोस्तों आप यहाँ पे देख पाएंगे कि छह सौ तिरसठ ही मेरा CIBIL Score रह जाएगा। अगर सेम इसी चीज को हम नाइन्टी डे करेंगे तो फिर देखते हैं कितना फर्क पड़ता है। वैसे बेसिकली मुझे लगता है कि नाइन्टी डे पे बहुत ज्यादा फर्क तो नहीं पड़ना चाहिए, लेकिन कुछ तो ना कुछ तो माइनस होगा। जैसे अभी कि यहाँ पे छह सौ तिरसठ है तो भाई यहाँ पे छह सौ अड़तालीस रह जाएगा। यानी कि सबसे इंपॉर्टेंट यही रहा कि अगर मेरी अगर पेमेंट डिले होती है तो मेरा जो करंट टाइम का CIBIL Score है उसमें इतना ज़्यादा माइनस होगा। तो एक चीज़ हमने यहाँ पर नया चीज़ सीखा कि हम कितने दिन पे कितने पॉइंट को माइनस कर सकते हैं अपनी गलती की वजह से। चलिए दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट हम देखते हैं कि अगर हमने कोई CreditCard या लोन ले लिया है, हमारे सिबिल पे ऐड हो चुका है, तो क्या उसकी वजह से कुछ फर्क पड़ेगा। तो इसके लिए हम यहाँ पे क्लिक करते हैं। यहाँ पर चाहे CreditCard लीजिए, चाहे लोन लीजिए, चाहे होम लोन हो, चाहे ऑटो लोन हो। एवं हम CreditCard को ट्राई कर लेते हैं। CreditCard मैंने लिया एक जिसकी लिमिट दो लाख रुपए होती है। अगर मैं यहाँ पे चेक करूँ तो क्या मेरा CIBIL Score खराब होता है? तो वैसे खराब तो नहीं होना चाहिए। अब चलिए देखते हैं क्या फ़र्क पड़ता है। यहाँ पर तो फाइनली दोस्तों यहाँ पर देख पाएंगे ट्रिपल सेवन, यानी कोई भी फर्क यहाँ पर नहीं पड़ा। चलिए रीसेट करते हैं और एक बार ये भी ट्राई कर लेते हैं। अगर मान लीजिए कोई personal loan हमने ले लिया यहीं सेम 2 लाख रुपए का, तो उससे भी क्या कुछ फर्क पड़ेगा। तो हमने यहाँ पर सिमुलेटर स्कोर पे क्लिक किया तो देखेंगे अभी भी हमारा यहाँ पर ट्रिपल सेवन ही रहा, यानी कि एक चीज़ बिल्कुल क्लियर हो जाता है यहाँ पर, बिल्कुल क्लियर सा शब्द आता है कि भाई आप अगर कोई भी CreditCard लेते हो या लोन लेते हो तो उसकी वजह से आपका सिबिल खराब नहीं होता। चलिए दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि close your oldest credit card, यानी कि अगर हमने हम अपने सबसे पुराने CreditCard को क्लोज कर देते हैं क्या उससे हमारा cibil Score खराब होगा या नहीं होगा। बहुत बार आपने बहुत सारी वीडियो देखी होगी कि भाई इसमें अगर आपने CreditCard जहां बंद कर दिया तो आपका सिबिल बहुत ज़्यादा खराब हो जाएगा, बहुत ज़्यादा फर्क पड़ जाएगा। तो रियलिटी क्या है, आज चलो उसको हम ट्राई कर लेते हैं। चलिए मैं यहाँ पे एस पे क्लिक करता हूँ और मैं चाहता हूँ मेरा जो सबसे ओल्ड CreditCard उसे मैं क्लोज कर दूँ तो मेरा सिबिल पे क्या फर्क दिखाया जाएगा। तो यहाँ पर मैंने क्लिक कर दिया है। फाइनली दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ पर कोई भी फर्क नहीं पड़ा है, सेम का सेम cibil Score है। अब आप लोग ऐसा मत कहना यार कि कहीं अमर भाई तुम अपने हिसाब से बता रहे हो, मैं यहाँ सिबिल की ऑफिशियल website पर आकर के यहाँ से मैं चीज़ों को बता रहा हूँ जो चीज़ यहाँ पर मेरे को देखने को मिल रही है। यानी कि सिबिल में कहने का मतलब पुराना CreditCard अगर आप बंद करते हैं तो उससे कोई भी फर्क नहीं पड़ने वाला है। चलिए रीसेट कर देते हैं और चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। नेक्स्ट पॉइंट दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो भी अगर आपके पास CreditCard एक्टिव है उनमें जो भी आउटस्टैंडिंग बैलेंस आपका है अगर आप उसे पूरा क्लियर करते हैं तो क्या उससे cibil Score बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा या घटेगा। तो हम सिंपल चलते हैं यस पे क्लिक करके इसको ट्राई करके देख लेते हैं। यहाँ पे क्लिक करते हैं तो अभी करंट टाइम में ट्रिपल सेवन है, देखते हैं क्या फर्क पड़ता है। तो यहाँ बढ़ना फाइनली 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 यहाँ पर बढ़ा, लेकिन सिर्फ एक पॉइंट बढ़ा। यानी कि अगर हम जो भी मेरे पास अभी करंट टाइम एक्टिव है उन सबको मैं पेमेंट कर रहा हूँ टाइम से, यानी टाइम से मैं अपना पेमेंट कर दिया, क्लियर कर दिया, तो भाई मेरा एक पॉइंट बढ़ेगा, घटेगा नहीं। इसलिए मैं कहता हूँ हमेशा टाइम से पेमेंट करा करो। और भी डिस्कस करेंगे आगे चल करके क्या क्या बातें ध्यान रखनी चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट हमारा है ऐड ए न्यू enquiry. कई बार देखते हैं हम CreditCard या लोन के लिए enquiry करते हैं तो क्या उससे cibil Score खराब होता है। बहुत बार हमारे मन में डाउट रहता है यार हम enquiry कर रहे हैं, enquiry enquiry कर रहे हैं, उससे कहीं हमारा cibil Score खराब ना हो जाए। तो खराब होगा कितने पॉइंट से खराब होगा, चलिए एक बार सब कुछ प्रैक्टिकली करके देख लेते हैं। मान लेते हैं कि CreditCard के लिए हमने enquiry कर दी, enquiry का अमाउंट हो सकता है हमारे पास 1 लाख रुपए मान लेते हैं। जस्ट ऊपर चलते हैं, यहाँ सिमुलेटर पे क्लिक कर देते हैं और अब यहाँ पे देखते हैं कि क्या फर्क पड़ता है। तो भाई अभी यहाँ पर नहीं कोई नहीं फर्क पड़ा भाई सब, एक पॉइंट का भी फर्क नहीं पड़ा, बल्कि यहाँ पर हमारा एक पॉइंट यहाँ पर प्लस हुआ है। तो ये बहुत अच्छी बात है कि मतलब इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। एक बार चलिए लोन का भी ट्राई कर लेते हैं, क्या पता लोन की वजह से फर्क पड़ता हो। यहाँ पे क्लिक करते हैं, यहाँ personal loan में चले जाते हैं। personal loan मान लेते हैं हम 1 लाख रुपए के लिए enquiry हमने कर दी है और यहाँ पे चलते हैं सिमुलेटर पे क्लिक करते हैं। अब देखते हैं यहाँ पर क्या फर्क पड़ा लोन की वजह से। सो फाइनली दोस्तों आप देख पाएंगे कि लोन की वजह से भी कोई भी यहाँ पे फर्क नहीं पड़ा, बल्कि पॉइंट बिल्कुल सिमिलर ही रहा। हाँ, CreditCard जब हमने enquiry की बल्कि उसमें एक पॉइंट हमारा बढ़ ही रहा था, मैं अपने की बात करूँ तो सेम इसी तरीके से आपको भी देखने को मिलेगा। और यहाँ पर आप सब कुछ फ्री में देख पा रहे हो, यानी कि आपको कोई भी मेंबरशिप लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बहुत सारे डाउट्स आपके यहाँ पे क्लियर हो जाएंगे। हाँ, लेकिन अभी तक अगर आपने इस Video को एक लाइक नहीं किया तो एक लाइक तो बनता है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, कर दीजिए फटाफट, आप कर दिए, चलो ठीक है। अब हम ये बात करते हैं कि जैसे कि मान लीजिए मेरे पास लोन चल रहे होंगे, CreditCard चल रहे होंगे, उनके जितने भी अकाउंट यहाँ पर मेरे सिबिल में एक्टिव हैं, तो अगर मैं चाहता हूं कि भाई मैं इन सबको बंद कर दूं, मतलब मैं आज ये चाहता हूं कि मेरे पास कोई भी CreditCard, कोई भी लोन, कोई भी कर्जा कुछ भी ना रह जाए, जितना कुछ मैंने यूज किया हुआ है, जो भी मेरा यहाँ पे अमाउंट रह गया है, टोटल मैं पे करके आज के आज संन्यास ले लूंगा, आज के बाद मैं कुछ भी यूज नहीं करना चाहता हूँ। तो उस कंडीशन में क्या होगा, मेरा सिबिल बढ़ेगा, घटेगा या सही रहेगा? तो चलो एक बार उसको भी ट्राई कर लेते हैं। हम यहाँ पे क्लिक करेंगे pay all balance on all account, मतलब सभी अकाउंट के टोटल अमाउंट हम यहाँ पे पे करने वाले हैं। यहाँ पे क्लिक करने के बाद सैंपल से जाते हैं, सिमुलेटर पे क्लिक कर देते हैं। अब देखते हैं यहाँ पर क्या होता है। वैसे तो बढ़ना चाहिए क्योंकि हम यार सारा पेमेंट बिल्कुल टाइम से पहले, हाँ तो यहाँ पे देख सकते हैं आप कि भैया अगर मेरा यहाँ पे ट्रिपल सेवन अकाउंट अभी CIBIL Score था करंट टाइम में, तो मेरा CIBIL Score बढ़कर यहाँ पर सेवन एट नाइन हो जाएगा। तो यानी कि ये कह सकते हैं सही होगा। लेकिन ऐसा करना बिल्कुल भी सही नहीं होता, क्योंकि आपके पास आपके सिबिल में कुछ ना कुछ लोन हो सकता है, CreditCard हो सकता है, वो एक्टिव होना चाहिए, आप उसको टाइम से पेमेंट करना चाहिए। बिल्कुल संन्यास लेना सही नहीं होता आगे के लिए, फ्यूचर के लिए, क्योंकि अब कुछ समय तक आपका पॉइंट तो स्टेबल रहेगा, लेकिन जब आप उसमें कोई एक्टिविटी नहीं हो, धीरे धीरे करके पॉइंट माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आज यार हमने सारा नया चीज़ देखने की कोशिश की कि भाई अगर हम बहुत सारे जो डाउट रहते हैं वो सारे डाउट्स मैंने आपके यहाँ पे क्लियर कर दिए होंगे, जो कि आपने इस वीडियो में देखा होगा। अब दोस्तों यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा कि ओवरऑल इसका क्या निकलता है एक रिजल्ट। तो इसका ओवरऑल एक रिजल्ट यही निकलता है कि सबसे ज़्यादा सिबिल माइनस आपका डिले पेमेंट करने पे ही होता है। तो यानी कि कभी भी अपना जो भी आपका आउटस्टैंडिंग बैलेंस रहता है उसको डिले मत करो। बस एक चीज़ का सबसे ज़्यादा ध्यान रखोगे तो 19-20 का और फर्क भी पड़ेगा एक आध दो पॉइंट का, तो वो चीज़ आप मैनेज कर पाओगे। लेकिन अगर आपने डिले किया 30 दिन, 60 दिन, 90 दिन, तो आपका सिबिल बिल्कुल भ्रष्ट हो जाएगा। तो आप समझ सकते हो। यहाँ पर मैंने आपको वो जानकारी शेयर करी जो बहुत ज़्यादा डाउट डाउट के अंदर रहती थी कि अगर हम अपना CreditCard बंद कर देंगे तो क्या प्रॉब्लम आएगी। तो आज आपने सब कुछ नया देखा, जाना और सीखा। अब आप में से कुछ लोगों का सवाल ये सकता है कि अगर हमें यहाँ पर मेंबरशिप लेनी है तो मेंबरशिप कौन सी लें, मतलब एक महीने वाली, छः महीने वाली या एक साल वाली, मतलब सब्सक्रिप्शन लेना है तो फिर अगर सब्सक्रिप्शन लेते हैं क्या क्या आपको बेनिफिट्स और देखने को मिलेगा। तो इसके लिए हमने डिटेल वीडियो बना रखा है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर उसको चेकआउट करिएगा। अगर अच्छी लगे, पसंद आए, समझ में आए, तब जाकर आप इसको मेंबरशिप को लीजिएगा। और ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ बताइए जरूर, और एक लाइक करके चैनल सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।